नमस्ते। हिंदी की क्लास में Orbis School की तरफ से आपका फिर से स्वागत है। आज हम एक गेम खेलेंगे। वो गेम के अंदर जो मैं बोलती हूँ वो आपको घर पे बार बार बोलने की प्रैक्टिस करनी है। उसको एक के बाद एक, एक के बाद एक बार बार दोहराना है। नीली रेल लाल रेल, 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 नीली रेल लाल रेल। आपको ये बार बार जितना हो सके उतना फास्ट बोलने की प्रैक्टिस करनी है। आप सोच रहे होंगे कि ये प्रैक्टिस करने को क्यों बोला है, क्योंकि हम आज एक नया व्यंजन सीखने वाले हैं। ये जो दो लाइन है उसके अंदर एक व्यंजन बार बार रिपीट हो रहा है और ये व्यंजन कौन सा है? व्यंजन ल। आज हम व्यंजन ल सीखने वाले हैं। ल से होता है लड़का, ल से होती है लड़की और होती है ल से लकड़ी। ल से लड़का, ल से लड़की और ल से लकड़ी, ल से लोमड़ी, ल से लंगूर, ल से लोटा, ल से लहसुन। तो चलो व्यंजन ल से शुरू होने वाले शब्द देखते हैं और उसे दोहराते हैं।
ल, ल, ल से लड्डू, लड्डू होते हैं गोल गोल। ल, ल, ल से लोमड़ी, ल, ल, ल से लहसुन, ल, ल, ल से लोटा, ल, ल, ल से लंगूर, ल, ल, ल से लड़का, ल, ल, ल से लड़की और ल, ल, ल से लकड़ी भी होती है। ल, ल, व्यंजन ल और ल से लालटेन होता है। ल से लड्डू लड़की खाए, लड्डू खाकर खुशियाँ मनाए। लड्डू गोल गोल सबको ललचाए, मीठे मीठे मन को भाए, मीठे मीठे मन को भाए। Now it's time to write Vyanjan L. So let's learn how to write Vyanjan L.
व्यंजन ल की राइटिंग प्रैक्टिस हम पहले माई स्किल बुक में करेंगे। On page number eight three eighty three we will practice writing व्यंजन ल। व्यंजन ल लिखने की राइटिंग प्रैक्टिस हम पेज नंबर 83 पे करेंगे। लेफ्ट साइड कॉर्नर में हम पहले आज का डेट लिखेंगे, उसके बाद में व्यंजन ल लिखते कैसे हैं वो देखेंगे। व्यंजन ल लिखने के लिए पहली और तीसरी लाइन के बीच में आपको एक सीधी रेखा बनानी है। वापस पहली और तीसरी लाइन के बीच में एक सीधी रेखा।
उसके बाद में एक बार आपकी सीधी रेखा हो जाए, उसके बाद में आपको यहाँ से दूसरी जो लाइन है उसके थोड़े से ऊपर से आपको एक बमपट्टी बनानी है ऐसे, जो कि दूसरी लाइन को टच करके थोड़ा सा नीचे जाएगी। फिर वापस ऊपर जाके और एक बमपट्टी ऐसे कर्व बनाना है और जो नीचे तक लेके आना है, जो तीसरी लाइन को टच करेगा। वापस एक बार लिखेंगे, पहली और तीसरी लाइन के बीच में सीधी रेखा, फिर दूसरी लाइन से थोड़ा सा ऊपर से शुरू करके एक कर्व, दूसरा भी कर्व, परंतु वो कर्व दूसरी लाइन को टच करके नीचे ऐसे थोड़ा सा टेढ़ा जाते हुए तीसरी लाइन को टच करेगा और पहली लाइन पे स्लीपिंग लाइन। ये हो गया आपका ल से लड़का, ल से लड़की, ल से लकड़ी, ल से लाल। अब हम एक बार ट्रेसिंग प्रैक्टिस करेंगे और उसके बाद में हम अपने आप लिखेंगे। अपने आप लिखने के लिए कोई भी डॉट्स के बगैर पहली और तीसरी लाइन के बीच में एक सीधा लाइन बनाना है। उसके बाद में दूसरी लाइन से थोड़ा सा ऊपर से शुरू करके एक कर्व बम्पटी, फिर थोड़ा सा नीचे आना है। दूसरी लाइन से थोड़ा सा नीचे आके पेंसिल नहीं उठानी है, वापस एक दूसरा बम्प बनाएंगे, एक कर्व बनाएंगे जो कि सीधा नीचे जाएगा और थोड़ा सा स्लांट में, थोड़ा सा टेढ़ा जाके तीसरी लाइन को टच करेगा और स्लीपिंग लाइन, सीधी sleeping line on the first line. ये हो गया आपका व्यंजन ल। पहली और तीसरी लाइन के बीच में सीधा लाइन, दूसरी लाइन के थोड़ा सा ऊपर से शुरू करके एक कर्व, दूसरा कर्व और दूसरा कर्व नीचे जाके थोड़ा सा स्लांट में जाते हुए तीसरी लाइन को टच करेगा और पहली लाइन पे स्लीपिंग लाइन। ये हो गया आपका व्यंजन ल। इसके बाद में हम व्यंजन य और व्यंजन र जो सीख चुके हैं उसको साथ में लिखने की प्रैक्टिस हमारी हिंदी की नोटबुक में करेंगे। जैसे कि आपको मालूम है, लेफ्ट साइड कॉर्नर में पहले हमको आज का डेट लिखना है। एक बार डेट लिखने का हो जाए, उसके बाद में ऐसे य, य, र, र ऐसे फर्स्ट लाइन में लिखना है। फिर लाइंस बना के पहले पूरा य लिखोगे। य लिखने के टाइम पे उससे शुरू होने वाले शब्द बोलने हैं। यहाँ एक बार, यहाँ एक बार, यहाँ एक बार, यहाँ, ऐसे बोल के व्यंजन य और व्यंजन र लिखने की अच्छे से प्रैक्टिस करनी है।
मुझे आशा है बच्चों आपको व्यंजन ल, उससे शुरू होने वाले शब्द, व्यंजन ल लिखते कैसे हैं और जो हमने लास्ट क्लास में सीखा था व्यंजन य एंड व्यंजन र दोनों साथ में कैसे लिखते हैं वो अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।